अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, welcome to Jobash. दोस्तों नई वीडियो के साथ हाजिर हैं। आज की इस वीडियो में आपको Pakistan Atomic Energy की न्यू jobs के बारे में बताऊंगी। इसमें कौन कौन अप्लाई कर सकता है, अप्लाई करने का मुकम्मल प्रोसेस मैं आपसे शेयर करूंगी इस वीडियो में। अपने वीडियो को स्टार्ट से लेकर एंड तक देखना है ताकि आपका कोई भी स्टेप इसमें स्किप ना हो जाए। ये तो दोस्तों Pakistan Atomic Energy में jobs अनाउंस हुई हैं और उसमें मेल्स और फीमेल दोनों अप्लाई कर सकते हैं। आपने ऑनलाइन अप्लाई करना है। तो वीडियो को देखने से पहले आप हमारे चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कर दीजिएगा ताकि हमारी डेली के अपडेट सबसे पहले आपको मिल सके। डायरेक्टली चलते हैं हमारी वेबसाइट Jobash पर। आपने आ जाना है गूगल पर, आपने यहाँ पर सर्च कर लेना है Jobash dot info, जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं। आपके सामने जो पहला लिंक है यहाँ पर क्लिक करके आपने हमारी वेबसाइट को ओपन कर लेना है। इस वेबसाइट का लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। जब आप हमारी वेबसाइट को ओपन करेंगे वहाँ पर आपको Pakistan Atomic Energy की पोस्ट नजर आएगी। उस पोस्ट को ओपन करके आपने रीड कर लेना है। जब आप उसको रीड कर लेंगे तो वहाँ पर आपको इसका ऐड मिलेगा। तो सबसे पहले जो है मैंने इसका ऐड ओपन कर लिया ताकि इसकी इन्फॉर्मेशन आपसे क्लियरली शेयर कर सकूँ इसमें कौन कौन सी पोस्टें हैं जिसमें आप लोग अप्लाई कर सकते हैं। तो यहाँ पर आपको बताती चलो सबसे पहली पोस्ट के बारे में, साइंटिफिक ऑफिसर की पोस्ट है IT की, और यह जो पोस्ट है आपको बताते चलें सिस्टम एडमिनिस्ट्रेटर की पोस्ट है और एक ग्रेड जो है एट की पोस्ट है। और इसमें आपकी क्वालिफिकेशन जो है B S B C S आपका होना चाहिए, B I T, B S C, B C S four years आपका होना चाहिए फर्स्ट डिवीजन के साथ, और सेकंड ग्रेजुएशन आपके जो है एम सी एस आपका होना चाहिए, M I T first division के साथ टू इयर्स आपके पास बैचलर डिग्री होनी चाहिए। इसके बाद और इसके अलावा जो है B E, B S C, engineering computer I T four years first division के साथ है तो भी आप लोग इसमें अप्लाई कर सकते हैं। और इसके अलावा जो है आपके पास सर्टिफिकेट्स भी होने चाहिए और यहाँ पर आपको जो है मिनिमम टू इयर्स का आपके पास एक्सपीरियंस होना चाहिए सिस्टम एडमिनिस्ट्रेटर में। तो यहाँ पर जो है नेक्स्ट पोस्ट आपको बताते चलें इसमें कौन सी पोस्ट है, साइंटिफिक ऑफिसर IT की पोस्ट है और इसमें जो है डाटाबेस एडमिनिस्ट्रेटर की पोस्ट है। और यहाँ पर जो है क्वालिफिकेशन का क्राइटेरिया आपको बताते चलें B C S, B S, B I T, B S, B S C, B C, B S C S four years first division के साथ आपकी होनी चाहिए, एम सी एस आपके पास M I T first division के साथ और टू इयर्स आपके पास जो है बैचलर डिग्री होनी चाहिए। या इसके अलावा जो आपके पास B E, B S C, engineering computer I T four years आपके पास होने चाहिए फर्स्ट डिवीजन के साथ। और यहाँ पर जो आपके पास सर्टिफिकेट होना चाहिए ओ सी पी का। और यहाँ पर आपको बताते चलें कि मिनिमम टू ईयर एक्सपीरियंस आपके पास होना चाहिए डाटा एडमिनिस्ट्रेटर में। और यहाँ पर जो है नेक्स्ट पोस्ट आपको बताते चलें जूनियर प्रोग्रामर की है और इसमें जो है सिस्टम प्रोग्रामर की पोस्ट है। और यहाँ पर जो है इसमें जो है जूनियर प्रोग्रामर के लिए जो है यहाँ पर सिस्टम प्रोग्रामर और ओरेकल जो है जो है डेवलपर की पोस्ट है। तो यहाँ पर इनकी क्वालिफिकेशन का क्राइटेरिया सेम है, आपके पास जो है बी सी एस होना चाहिए, बी I T होना चाहिए फर्स्ट डिवीजन के साथ, मिनिमम जो है थ्री इयर्स आपके पास डिग्री आपके पास होनी चाहिए, फाइव ईयर एक्सपीरियंस होना चाहिए आपके पास सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट में, तो आप लोग इसमें अप्लाई कर सकते हैं। उसके अलावा जो है आपके पास एक्सपीरियंस होना चाहिए सी, सी प्लस प्लस में, असम्बली लैंग्वेज में, तो आप लोग इसमें अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पर जो है आपको नेक्स्ट इसके बारे में बताते हैं, कंप्यूटर टेक्नीशियन की पोस्ट है और यहाँ पर जो है थ्री ईयर आपके, आपके पास जो है डिप्लोमा होना चाहिए थ्री इयर्स का, डी ए जिसे कहते हैं, और आपका जो है पॉलीटेक्निक इंस्टीट्यूट कंप्यूटर टेक्नोलॉजी से होना चाहिए फर्स्ट डिवीजन के साथ। तो और इसके अलावा जो है आपके पास सर्टिफिकेट होना चाहिए माइक्रोसॉफ्ट, सिस्को, ओरेकल और लिनक्स में, ये तो आप लोग इसमें अप्लाई कर सकते हैं। और सी, सी प्लस प्लस और सी शार्प प्रोग्रामिंग आपको जो है आती हो, इसमें आपके पास जो एक्सपीरियंस होना चाहिए। टेक वन इलेक्ट्रॉनिक्स की पोस्ट है, थ्री इयर्स का डिप्लोमा होना चाहिए, डी ए जिसे कहते हैं, और आपके पास जो है इलेक्ट्रॉनिक्स में आपके पास जो है डिप्लोमा होना चाहिए फ़र्स्ट डिवीज़न के साथ और आपके पास जो है टू ईयर एक्सपीरियंस आपका इस इंडस्ट्री में होना चाहिए। जूनियर असिस्टेंट वन एडमिन की पोस्ट है, B com, B B A, B C S और आपके पास जो है B A B S C अगर आपके पास है टू इयर्स फ़र्स्ट डिवीज़न के साथ तो आप लोग इसमें अप्लाई करने के लिए जो है वैलिड हैं। नेक्स्ट जो पोस्ट है लास्ट ड्राइवर थ्री की पोस्ट है, इसमें जो है आपके पास मैट्रिक होना चाहिए और S T V driving licence होना चाहिए और ये आपका जो है थ्री ईयर एक्सपीरियंस आपके पास जो है ड्राइविंग का आपके पास एक्सपीरियंस होना चाहिए। तो यहाँ पर आपको बताते चलें कि इसमें जो है आप लोगों ने पहले फ़र्स्ट जो है फ़र्स्ट से लेकर सेवन तक जितनी भी पोस्टें हैं आप लोगों ने इसमें ऑनलाइन अप्लाई करना है। ऑनलाइन अप्लाई कैसे करना है, आपने इनके जो है एप्लीकेशन फॉर्म आपने जो है इनकी ऑफिशियल वेबसाइट से यहाँ पर आप देख सकते हैं hrjobs.net.pk, यहाँ से आप लोगों ने है ट्वेंटी थ्री नवंबर से पहले पहले तक आपने जो है इसमें एप्लीकेशन फॉर्म आपने सबमिट करवा देना है। और यहाँ पर आपने जो है बताती चलूँ कि इसमें जो है लास्ट पोस्ट जो ड्राइवर की पोस्ट है इसमें आप लोगों ने जो है ऑनलाइन अप्लाई नहीं करना है। इस पोस्ट के लिए आपने जो है बाई पोस्ट आपने सेंड करनी होगी। आपने एप्लीकेशन फॉर्म एप्लीकेशन फॉर्म आप कैसे लेंगे वो भी आपको इन्फॉर्मेशन अभी आपको बताएंगे। आपने एप्लीकेशन फॉर्म को डाउनलोड करना है, उसका प्रिंट निकलवा कर आपने उसको फिलअप करके उसके साथ अपने matric certificate, C N I C, domicile और ड्राइविंग लाइसेंस जो है आपने उसके साथ लगा कर पासपोर्ट साइज़ फ़ोटो और आपने जो है जो आपको एड्रेस बताएंगे आपने उस एड्रेस पर सेंड कर देना है। और यहाँ पर आपको जो है फ़र्स्ट डिवीज़न आपकी फ़ाइनल डिग्री में होनी चाहिए, सेकंड डिवीज़न आपके जो है फिफ्टी परसेंट मार्क्स आपको जो है यहाँ पर अलाउ है और आपको यहाँ पर कोई भी थर्ड डिवीज़न आपको यहाँ पर अलाउ नहीं है। तो यहाँ पर आपको बताया यहाँ पर कुछ और कंडीशंस है, आपने इनको रीड कर लेना है। तो अब आपको बताते चलें कि आपने जो है इसमें आपने कैसे अप्लाई करना है। आपने सिंपली इनकी ऑफिशियल वेबसाइट पर आ जाना है। जब आप इनकी ऑफिशियल वेबसाइट ओपन करेंगे तो आपके सामने जो है इस तरह से यहाँ पर आपके सामने जो इस तरह से पोर्टल ओपन होगा। तो आप लोगों ने यहाँ पर जो है सिंपली आपने यहाँ पर एडवांस पर क्लिक करना है, कंटिन्यू टू यहाँ पर आपने जो है क्लिक करके आपने जो है जब आप ओपन करेंगे तो आपके सामने इनकी वेबसाइट ओपन हो जाएगी। यहाँ से आपने टेंस नहीं होना, आपने जो है सिंपली जैसे मैंने आपको बताया आपने और इस तरह से अप्लाई कर लेना है। तो अब आप यहाँ पर देख सकते हैं यहाँ पर वन टू सेवन पोस्टें हैं और इसमें जो है ड्राइवर की पोस्ट नहीं है। तो सबसे पहले आपको बताते चले ड्राइवर की पोस्ट के लिए आपने यहाँ पर जो है डाउनलोड फॉर्म आपने यहाँ पर क्लिक करना है। आपके सामने ये एप्लीकेशन फॉर्म जो है ओपन होगा। आप लोगों ने इसका प्रिंट निकलवा कर और जो मैंने आपको मेथड बताया है इसके साथ आपने जो अपने डॉक्यूमेंट्स लगा कर आपने सेंड कर देने हो गए इस एड्रेस पर P O box number thirty two fifty five Islamabad, यहाँ पर आपने जो है सेंड कर देना होगा। तो यहाँ पर जो है इसमें जो बाकी पोस्ट है इसमें आप लोग कैसे अप्लाई करेंगे, आपने जिस भी पोस्ट में अप्लाई करना है आपने सिंपली अप्लाई पर क्लिक करना है। जब आप यहाँ पर क्लिक करेंगे तो आपने जो है यहाँ पर अगर आप ऑलरेडी रजिस्टर हैं तो आपने अपना सी एन आई सी और पासवर्ड देना है, लॉगिन कर लेना है, तो आपके सामने ऑनलाइन पोर्टल हो जाएगा ओपन। अगर आप जो है यहाँ पर रजिस्टर नहीं है तो आपने रजिस्टर पर क्लिक करना है। यहाँ पर जो आपके सामने जो पर्सनल इन्फॉर्मेशन का ये फॉर्म ओपन होगा, आपने इस फॉर्म को फिलअप करना है, लास्ट में आपने सेव कर देना है। तो आपके सामने यहाँ पर आप रजिस्टर हो जाएंगे। आपने वापस आकर आपने यहाँ पर अपना C N I C password डालना है। तो आपने जो है सिंपली आपके सामने जो है ऑनलाइन पोर्टल ओपन हो जाएगा। तो इस तरह से आप इसमें अप्लाई कर सकेंगे। जी तो दोस्तों, अगर आपको इसमें अप्लाई करने में कोई भी कन्फ्यूजन होती है तो आप हमसे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। ये थी हमारी आज की वीडियो, उम्मीद करते हैं आपको पसंद आई होगी। लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को लाजमी सब्सक्राइब करें। इंशाल्लाह नई वीडियो के साथ हाजिर होंगे। Thanks for watching.